हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको SP TUBE YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपका eshram card ka Paisa आया है या नहीं आया है। तो चलिए आज की वीडियो में यही बात करने वाले हैं और वीडियो के माध्यम से ये जानेंगे कि आपका eshram card ka Paisa आया हुआ है या नहीं आया हुआ है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि आपका eshram card ka Paisa आया हुआ है या नहीं आया हुआ है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम ये पता करेंगे कि आपका eshram card ka Paisa आया हुआ है या नहीं आया हुआ है। अगर आया है तो कब का आया हुआ है और कौन से बैंक अकाउंट में आया हुआ है, कैसे चेक करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं आप तक पहुंचे तुरंत। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप को किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है, ठीक है, U P S S B dot in, ठीक है, यहाँ पे आपको सर्च कर देना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश असंगठित कर्मकार सामाजिक सुरक्षा बोर्ड, यहाँ पे आप इस वेबसाइट पे ओपन हो जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है, पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं भरण पोषण भत्ता योजना, ठीक है, यहाँ पे आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
तो यहाँ
दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वाले लिंक पे आपको क्लिक कर लेना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेंटेनेंस इंसेंटिव्स स्कीम, ठीक है, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे मोबाइल नंबर पूछा जा रहा है, ठीक है, मतलब जो भी आपका eshram card में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस नंबर को यहाँ पे आपको डाल देना है। दोस्तों यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे और सर्च बॉक्स पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर डालिएगा। दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर भरने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका स्टेटस ओपन होके आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका नेम शो कर दिया गया है और यहाँ पे आपका फादर्स एंड हस्बैंड्स नेम बता दिया गया है और यहाँ पे आपको एड्रेस बताया गया है और यहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट बता दिया गया है और यहाँ पे आपको इस साइड में आना है थोड़ा सा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका अमाउंट शो करा दिया गया है कि कितना आपका अमाउंट आया हुआ है और यहाँ पे आपका फ़ोन नंबर आ गया है और यहाँ पे आपका स्टेटस सक्सेस दिखा देगा, ठीक है।
दोस्तों, इस तरह से आप अपना सारा स्टेटस चेक कर सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका eshram card में एक हज़ार रुपये का अमाउंट क्रेडिट हुआ है और ये भी आपको यहाँ पे बता दिया गया है कि आपका स्टेटस मतलब क्लियर है। तो दोस्तों, आपका इस नंबर से जितने भी eshram card रजिस्टर्ड होंगे आपका सारा डिटेल्स यहाँ पे सबका दिखा देगा, ठीक है। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने eshram card का स्टेटस चेक कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है और आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आप अपना eshram card का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, दिल से।